आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप अपना ayushman card online खुद से कैसे download कर सकते हैं। पहले क्या था कि ayushman card download करने के लिए आपको अपने नियरेस्ट गवर्नमेंट हॉस्पिटल या फिर सीएससी सेंटर पर विजिट करना पड़ता था, लेकिन अभी हाल ही में PMJAY की तरफ से एक नई वेबसाइट लॉन्च की गई है और उस वेबसाइट के जरिए आप अपना ayushman card खुद से ऑनलाइन download कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं लाइव करके दिखाने वाला हूं कि आप अपना ayushman card खुद से ऑनलाइन कैसे download कर सकते हैं और कैसे इसे आप प्रिंट करा के अपने साथ रख सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। ayushman card के नए पोर्टल पर आने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगी, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, या फिर आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं Setu dot P M J A Y dot G O V dot in. पहले इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट था P M J A Y dot G O V dot in, इसके पहले डॉट सेतु यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। इनका नया जो है तो पोर्टल लॉन्च किया गया है। आयुष्मान भारत मिशन के अंतर्गत ayushman card बनाया जाता है। यहाँ पर इसका देखेंगे एलिजिबिलिटी। आयुष्मान भारत में अपना नाम जानना और कार्ड बनवाना और भी आसान हो गया है। Ayushman Bharat Yojana के अंतर्गत आयुष्मान कार्ड धारियों को पहले ही यहाँ पर सम्मिलित कर लिया गया है। आप नया ayushman card के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। पहले ayushman card अगर आपको बनवाना था तो आप सीएससी सेंटर विजिट करते थे, या फिर आप अपने गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो भी आपका नज़दीकी गवर्नमेंट हॉस्पिटल था वहां से आप अपना ayushman card बनवा सकते थे। लेकिन अभी क्या हो गया है कि आप ऑनलाइन बनवा सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि ayushman card का क्या बेनिफिट होता है। पाँच लाख का मुफ्त इलाज मिलता है प्रतिवर्ष प्रति परिवार को। और अगर आपके परिवार में आप एक या एक से अधिक सदस्य हैं, जितने भी सदस्य हैं, मान लीजिए दस है संख्या या बीस है, सभी संख्या सभी सदस्यों को पांच लाख का मुफ्त इलाज मिलता है। Ayushman Bharat Yojana में जितनी भी सूचीबद्ध सरकारी और प्राइवेट अस्पताल हैं आप वहां पर मुफ्त इलाज करवा सकते हैं। तो इसका प्रोसेस क्या है download करने का, how to get Ayushman card. पहले यहाँ पर आपको बेनिफिशियरी को रजिस्टर करना है, उसके बाद यहाँ पर केवाईसी करना है, उसके बाद अपना केवाईसी करने के बाद आप अपना ayushman card download कर सकते हैं। तो यहाँ पर बेनिफिशियरी रजिस्टर करने के लिए यहाँ पर आपको रजिस्टर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सेल्फ रजिस्ट्रेशन पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको मिल जाएगा मोबाइल नंबर, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर देंगे। बगल में आपको मिल जाएगा आधार नंबर, तो यहाँ पर आधार नंबर देंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जिस पर भी रेड टिक मार्क रहता है उसको फिल करना कंपलसरी होता है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट करेंगे तो यहाँ पर ई के वाई सी ऑथेंटिकेशन आ जाएगा। टर्म एंड कंडीशन आप एक्सेप्ट करेंगे। आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होता है आधार कार्ड से लिंक वाला, उस पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपको वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। बाद आपकी ई के वाई सी यहाँ पर सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगी। उसके बाद आप ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
जैसे आप ओके करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि आपका यहाँ पर डिटेल्स आ जाएगा, जो भी पर्सनल डिटेल होता है आपके आधार कार्ड से काफ़ी डिटेल्स मैच कर लेगा। जैसे देख सकते हैं नाम, जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, आपका एड्रेस, आपका फोटो। यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। आपका जो भी कम्युनिकेशन एड्रेस है उसको परमानेंट एड्रेस बनाना चाहते हैं तो इस पर टिक मार्क कर देंगे। अदरवाइज यहाँ पर आप मैनुअली अपनी डिटेल्स फिल कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे, एप्लीकेंट का यहाँ पर टाइप मिल जाएगा। यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप में आपको बी I S two point zero यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद रोल मिल जाएगा, तो रोल में यहाँ पर सी एस सी यूजर और भी रहेगा ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, सेल्फ यूजर ये वाला ऑप्शन चूज कर लेना है। उसके बाद नीचे अगर आप अपने मन से लॉगिन आईडी क्रिएट करना चाहते हैं तो इस पर टिक मार्क करेंगे। यहाँ पर आपको लॉगिन नेम अपने मन से यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम अपने मन से लॉगिन आईडी यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ क्रिएट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपकी लॉगिन आईडी सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं कि आप लोग की आपकी लॉगिन आईडी सक्सेसफुली क्रिएट हो गई है। उसके बाद ओके वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आपका सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद आपको अप्रूवल करना है, ई के Y C, do your e K Y C वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे या फिर यहाँ पर आपको सी एस सी मिल जाएगा, तो अगर आप सी एस सी यूजर हैं तो सी एस सी कनेक्ट करेंगे। उसके बाद साइन इन वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप साइन इन करते हैं तो देख सकते हैं आपकी लॉगिन आईडी और यहाँ पर स्टेट नेम और यहाँ पर ऑथेंटिकेशन आपका टाइप मिल जाएगा, तो मोबाइल ओटीपी। तो यहाँ पर वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगेन आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और, और उसके बाद आपको वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे वैलिडेट करेंगे आपका ओटीपी सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद ओके वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप ओके कर देंगे तो यहाँ पर टीएमएस आज आपके सामने आ जाएगा और आपका लॉगिन आईडी सक्सेसफुली अप्रूव हो जाएगा। यहाँ पर आप लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने पर इस तरीके से डैशबोर्ड आपके सामने रहेगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना बेनिफिशियरी सर्च करना है। बेनिफिशियरी सर्च करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पर अर्बन या फिर रूरल चूज करेंगे कि आप ग्रामीण अंचल में निवास करते हैं या फिर शहरी में, तो यहाँ पर अपने हिसाब से चूज करेंगे। उसके बाद स्टेट मिल जाएगा, तो यहाँ से आप देख सकते हैं कौन-कौन से स्टेट के लिए यहाँ पर ऑनलाइन फैसिलिटी है। तो यहाँ पर स्टेट मिल जाएगा, तो यहाँ से स्टेट चूज करेंगे। अभी यहाँ पर कुछ ही स्टेट्स को शामिल किया गया है क्योंकि ये अभी नया पोर्टल है। जैसे ही यहाँ पर कुछ टाइम हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर सभी स्टेट शामिल हो जाएंगे। तो जो भी आपका स्टेट है यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ब्लॉक मिल जाएगा, यहाँ पर अपना ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे। विलेज मिल जाएगा, यहाँ पर विलेज आप अपना सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे आप विलेज सेलेक्ट करते हैं तो आपके विलेज पर जितना भी यहाँ पर ayushman card का लिस्ट रहेगा आपके सामने आ जाएगा। जिनका भी कंप्लीट है तो यहाँ पर कंप्लीट रहेगा और जिसका कंप्लीट नहीं है तो कार्ड not made पर क्लिक देख सकते हैं, कार्ड not made तो कंप्लीट नहीं है। तो यहाँ पर जिसका भी कंप्लीट है उसका देखने के लिए या फिर डाउनलोड करने के लिए व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप व्यू करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड कार्ड आ जाएगा और ऐड मेंबर आ जाएगा। अगर आप किसी मेंबर को ऐड करना चाहते हैं तो ऐड मेंबर पर आप क्लिक करेंगे। उस पर्सन का आप यहाँ पर मोबाइल नंबर या फिर आधार नंबर डालेंगे, गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद जो ओटीपी आएगा यहाँ पर डालेंगे, वेरीफाई एंड प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद ई के वाई सी करेंगे और आप फैमिली मेंबर आप अपना ऐड कर सकते हैं। अगर आपको कार्ड डाउनलोड करना है तो डाउनलोड कार्ड पर क्लिक करेंगे। सेम प्रोसेस है, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर या फिर आधार नंबर डालेंगे और उसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके नंबर पर जो ओटीपी सेंड किया जाएगा उस ओटीपी को डालेंगे, वेरीफाई ऑन प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से आप अपना ayushman card download कर सकते हैं। इसके साथ ही जिस बेनिफिशियरी का यहाँ पर कार्ड नहीं बना है तो बेनिफिशियरी को क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना नाम सर्च करना है और जैसे ही आप नाम सर्च कर लेंगे तो यहाँ पर अगर उसके केस में आता है कार्ड का स्टेटस कार्ड not made, तो जो भी रहेगा यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं अपना बेनिफिशियरी और जो भी आपका बेनिफिशियरी रहेगा उसके सामने आपको व्यू का ऑप्शन मिल जाएगा। व्यू वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो उसकी डिटेल्स आपके सामने आ जाएगी। बेनिफिशियरी की डिटेल्स देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपना राशन कार्ड का नंबर डालना है, गेट डिटेल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपकी इंटर योर डिटेल्स आ जाएगा, आप अपनी डिटेल्स इंटर करेंगे, ई के वाई सी करेंगे और रिव्यू करके आप फाइनल सबमिट कर देंगे तो आपका जो भी ayushman card होता है तो बन जाएगा।
अपना ayushman card बनाने के लिए आपको कुछ स्टेप अपना या अपने फैमिली मेंबर का नेम सर्च कर सकते हैं। अगर नेम डाउनलोड के लिए अवेलेबल हो जाएगा।
और जैसे ही आप सबमिट कर देंगे उसके बाद डाउनलोड के लिए आपका कार्ड अवेलेबल हो जाएगा, तो आप अपना कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आप ayushman card में अगर किसी बेनिफिशियरी को ऐड करना है तो ऐड कर सकते हैं और अगर आपको ayushman card download करना है तो आप खुद से अपने मोबाइल से ayushman card download कर सकते हैं। I hope दोस्तों कि छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं। Nilesh zero nine four, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।